दोस्तों नमस्कार, आपको मेरे इस चैनल reportpanda में एक बहुत बड़ी खबर के साथ। और दोस्तों आज की मेरा ये वीडियो हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारियों, सैन्य कर्मियों, पैरामिलिट्री फोर्सेस, राज्य कर्मचारियों, पेंशन भोगियों और हमारे सभी पेंशनर्स भाइयों के लिए है। तो दोस्तों थंबनेल तो आपने देख ही लिए होंगे हमारे इस वीडियो का, सभी केंद्रीय कर्मचारियों, सैन्य कर्मियों और पेंशन भोगियों के लिए फ़ायदे की खबर। और दोस्तों इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल reportpanda को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, government of India ministry of finance की तरफ से लेटेस्ट ऑर्डर जारी किया गया है 31/12/2018 को। आप देख सकते हैं सब्जेक्ट इसका revision of interest rates for small saving schemes. मैं आपको डिटेल्स में समझा देता हूं। दोस्तों सभी केंद्रीय कर्मचारियों, सैन्य कर्मियों और पेंशन भोगियों के स्मॉल सेविंग स्कीम्स पर इंटरेस्ट रेट का रिवीजन किया गया है 1 जनवरी 2019 से 31 मार्च 2019 तक। दोस्तों सेविंग डिपॉजिट पर आपका रेट 4% रहेगा annually. 1 year time deposit, 2 year time deposit और 3 ईयर टाइम डिपॉजिट पर आपका रेट 7% रहेगा quarterly. 5 year time deposit पर पहले भी था 7.8% और अभी रहेगा 7.8% quarterly. 5 year recurring deposit पर पहले था आपका 7.3% और अभी रहेगा 7.3% quarterly. 5 year senior citizen saving scheme पर पहले था 8.7% और अभी रहेगा 8.7% quarterly and paid. 5 year monthly income amount account पर पहले था 7.7% और अभी रहेगा 7.7% monthly and paid. 5 year national saving certificate पर 8% एनुअली मिलेगा and public provident fund scheme पर 8% एनुअली मिलेगा, जो, जो कि ये बहुत बड़ी खबर है PPF पर। Kisan Vikas Patra पर 7.7% will mature in 112 months annually मिलेगा। sukanya samriddhi account scheme पर 8.5% एनुअली मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि जानकारी आपकी यूजफुल की होगी। तो दोस्तों आप कमेंट कर बताइए कि आपको कैसा लगा है मेरा जानकारी। और दोस्तों मेरे इस वीडियो को लाइक और दोस्तों को भी शेयर करें ताकि सबको पता चले, और मेरे इस चैनल reportpanda को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत।